तो बड़कन्नी जिज्जी का वीडियो आ चुका है और आज बड़कन्नी जिज्जी ने टाइटल डाला है भाई छब्बीस अक्टूबर 2023। अरे भैया जिज्जी को समझ नहीं आया, कल तो जिज्जी ने डाल दिया था शादी वाला घर, रौनकें लगी हैं। आज जिज्जी ने सिर्फ डाला है 26 अक्टूबर 2023। और भैया हौच पौच चली हुई थी उस घर में, शादी वाले घर में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हाँ, साफ सफाई चल रही है, प्लांट्स को उठा के इधर रखा, प्लांट्स को रखा उठा के इधर रखा। और ऑफिशियली जिज्जी का आज पहला दिन है जब वो पटना आ गई हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप लोगों को क्या करना है, ये जो सब्सक्राइब वाला बटन है ये ज़रूर दबा दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। तो आज की पूरी वीडियो में जिज्जी ने कुल मिला के, भैया जिज्जी ने बोले थे जो मुझे आंचल की तरफ से गिफ्ट मिले हैं, है ना, तो जिज्जी ने वो दो सूट हैं, एक पिंक कलर का एक ऑरेंज कलर का, उन पूरी वीडियो में उन्हीं सूट्स को दिखाया गया है। बहुत अच्छे लगे मुझे। अरे भैया वीडियो कॉल में पसंद कर लिया था जिज्जी ने जब आंचल ने दिखाया था, तो वो पसंद करके फाइनल भी कर दिया, और तो और उन लोगों ने स्टिच करा के भी दे दिया। मतलब कैसे बेशरम लोग हो, मतलब ठीक है आदमी को कपड़ा समझ में आता है, लेकिन यहाँ देखिए इन लोगों ने आ, पसंद करा के वहीं पे स्टिच करा के और वो वहाँ के फेमस टेलर से स्टिच करवाया गया है। इस तरह के लोग हैं ये लोग, लालची किच्चड़ लिच्चड़ लोग। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आज जो जिज्जी ने पहना है ना, जिज्जी ने यही वाली जो कुर्ती पहनी हुई है, ये आंचल ने इनको गिफ्ट करी थी। अरे भैया जब ये अपने घर पे गई थी कुछ ढूंढ रही थी, अब आपको पता ही है इनकी आदत है हर चीज़ कुरेद कुरेद के देखने का, कौन सी चीज़ मिल जाए, कौन सी चीज़ मैं बैग में डाल लूँ और ले आऊँ, है ना। तो आज भी अपनी मम्मी की कोई चुन्नी लेकर आई है, शॉल वगैरह भी लेकर आई है। खैर तो ये जो आंचल ने मेरे को क्या दिया, मैंने पिछली वीडियो में आप लोगों को बोला था। तो ये जो कुर्ता आज मैंने पहना है ये मुझे आंचल ने बर्थडे गिफ्ट भेजा था। मैं वहाँ पे कुछ ढूंढ रही थी तो मैंने जब ये कुर्ती देखी तो मैंने कहा ये किसने दिया, तो मेरे को बग्गा ने बोला, मतलब इनके भैया ने, छोटे भाई ने बोला कि ये गिफ्ट तेरे को आंचल ने दिया था, है ना। तो बट काम चल रहा था और वहाँ पे इतनी हौच पौच चल रही थी कि मैं ये कपड़े डाले थे वही पहन के मैं चली गई। मैंने पहले सोचा था कि मैं यही वाला लेके चलूँ, मुझे बहुत सुंदर लगा, इसका कलर भी मुझे बहुत अच्छा लगा। फिर बाद में थैंक यू भी बोला है आंचल को। अरे भैया जिज्जी आप लोगों ने ये तो दिखाया ही नहीं, वहाँ पे बग्गा मामा भी भूल गया, रिएक्शन तो दिखा रहा है, लेकिन अरे मम्मी का रिएक्शन ससुराल में जाके, लेकिन जो शगुन के इतने बड़े बड़े जो बैग मिले थे उसमें क्या दिया वो नहीं दिखाया भैया, वो छुपाया जाएगा, कतई ना बताया जाएगा। खैर जिज्जी कह रही थी कि मेरा मन था मैं यही वाली कुर्ती जो अभी मैंने पहनी है ये मैं पहन के उनके घर पे जाऊँ, लेकिन इतनी हौच पौच थी जो हमने पहना हुआ था, सब जगह इतना सीमेंट हो रखा था, डस्ट थी, और फिर वही पहन के हम लोग चल दिए। ये कलर बहुत अच्छा लगा, है ना। और थैंक्स आंचल, आंचल को थैंक यू बोला गया है। फिर उसके बाद जिज्जी वही अपने घर में जो चाय वाय बनाती हैं वो सब बनाई गई है। और आज जिज्जी ने बोला है कि ये जो मैं ब्लू नेल पेंट लगा के गई थी अब मैं इसको निकालूंगी और घर जाने के लिए भैया अब जिज्जी कह रही थी दस दिन बाद फिर से ये अपने घर पहुंचने वाली है, तो उसके लिए टिकट बुक कराऊंगी। पहले टिकट करा दो तो थोड़ा फ़ायदा रहता है, थोड़ी सस्ती मिल जाती है।
उसके बाद किचन में आके किचन का काम दिखा रही हैं, इन्होंने एप्पल भिगो रखे हैं, वो दिखा रही हैं, टमाटर भिगो के रखे हैं, वो दिखा रही हैं। किनुआ बनेगा, किनुआ भिगो के रखा है, वो सब दिखाते हुए। और वेट बढ़ गया भैया, जिज्जी जब से घर गई, जिज्जी का बढ़ गया आधा किलो, और वहाँ जो जिज्जा जी है, उनका पूरा दो किलो वेट बढ़ गया भैया। मतलब वहाँ पे हमने देखा था आंचल के घर पे, जो खा, खाए जा रहे थे, नमकीन खा रहे थे, खाना खा रहे थे भैया, चार पाँच तरह की तो सब्ज़ियाँ बनी थी, खूब खातिरदारी हुई है तो जिज्जा जी का दो किलो वेट बढ़ चुका है। खैर, चिल्ले बना के जिज्जी ने रख दिए हैं और जिज्जा जी आज सुबह जब गए थे ऑफ़िस तो जिज्जी ने चिल्ले बना के उनको टाटा बाय बाय कर दिया कि तुम चिल्ले खा जाओ। खुद जिज्जी कह रही, मेरा भी मन नहीं है और हाउस हेल्पर को चाय मैंने दे दी है, ये चाय पी रही हैं और फिर थोड़ी सफ़ाई वगैरह कर रही हैं। फिर जिज्जी का भैया ध्यान गया मैग्नेट पे, ये शिमला से आपको याद है छुटकन्नी जिज्जी और बग्गा मामा देख रहे थे कौन सा मैग्नेट, एक वहाँ पे आंचल के घर के लिए भी लेके गए थे। तो जिज्जी ने वो एक मैग्नेट लिया है तो जिज्जी दिखा रही है कि ये एक सौ पचास रुपये का मुझे मिला है और लोकल मार्केट से लिया है, बहुत ही अच्छा है, अगर आप लोग चाहें तो वहाँ से ले सकते हैं। और फिर जिज्जी ने बोला है कि घर जाने के लिए, अरे भैया शादी से पहले जिज्जी पहुँच जाएँगी, करवा चौथ करने आई है यहाँ पे, करवा चौथ करके जिज्जी चली जाएँगी, कहाँ? हिमाचल। शादी के पहले मैं चली जाऊँगी और अभी मैं इसलिए टिकट बुक करा रही हूँ, थोड़ा मुझको सस्ती टिकट्स मिल जाएँ। खैर, पहले करवा लो तो सस्ता थोड़ा पड़ता है। और फिर जिज्जी ने सूट्स जो भैया जिज्जी को मिले हैं, तो जिज्जी ने वीडियो कॉल में सिलेक्ट किए थे, जो आंचल ने इस बार गई थी, अरे वीडियो कॉल में सिलेक्ट छोड़ो, उन्होंने स्टिच भी करवा दिया। और अभी जो गई थी जिज्जी, हाँ मतलब लोग बोल बोल के थक गए थे कि सूट जी, जीन्स पहन के गई हो। आज भी लोग लिख रहे हैं कि तुम सूट सूट करती हो, लेकिन पहन के जब तुमको जाने होते हैं सूट तब तुम जीन्स पहन के जाती हो। खैर, तो जो वीडियो कॉल पे जिज्जी ने सिलेक्ट किए थे वो स्टिच होके आ गए हैं ऑरेंज और पिंक कलर के, तो जिज्जी ने वो दिखाए हैं। तो अब फेस्टिव सीजन आ रहा है, करवा चौथ आ रहा है, तो जिज्जी वही दोनों सूट यहाँ पे ले आई हैं। और बाकी जो मेरे सूट्स थे वो मैंने हिमाचल में स्टिच करने के लिए दे दिए हैं, वो सूट्स नहीं दिखाए गए हैं। पाँच छः सूट हैं जो छुटकन्नी जिज्जी ने लिए हैं, दो तीन सूट है जो मम्मी ने लिए हैं, और छः सात सूट भैया बिग बॉस जिज्जी, इनके सबसे ज़्यादा सूट लिए गए हैं। तो उनमें से कुछ हम लोग शिमला से हमने लिए थे, बाकी जिज्जी due to extremely busy schedule है ना, इतना बिजी था भैया, बर्थडे भी मनाना है। बर्थडे में आप लोगों ने क्या किया? बर्थडे में तो जो करना था उन लोगों ने किया। हाँ, तैयारी भी वो लोग ही कर रहे थे, करता धरता भी वही लोग थे, वहीं पे गए आप लोग, इतनी खातिरदारी भी करी, तुम लोग किस चीज़ में बिजी थे ये समझ नहीं आया। खैर, घर बन रहा है वो समझ आ रहा है, उसमें भी लेबर काम कर रहे हैं, तुम लोग कहाँ पे बिजी थे ये समझ नहीं आया भैया, इसीलिए व्लॉगिंग भी नहीं करी। इनके हिसाब से हम लोग इतने बिजी थे कि मेरे को फ़ोन उठाने का भी टाइम नहीं था, मैं बिजी थी व्लॉगिंग। और भैया कुछ भी हो जाए है ना, कुछ भी हो जाए, बीमार हो जाऊँ, लेकिन मैं व्लॉगिंग नहीं छोड़ती। लेकिन देखो मैंने इस बार व्लॉगिंग मैं नहीं कर पाई। और जो सूट स्टिच करा के जो आंचल लोगों ने भेज दिए वो मैं आपको दिखा देती हूँ, जो स्टिच करा के भैया सब कुछ अच्छे से स्टिच करा करू के उन्होंने भेजा और मैंने वहाँ पर ट्राई तक किया। जिज्जी ने ये सारे सूट्स आंचल के घर पे ट्राई किए। तो जिज्जी, आपको ये नहीं लगा ये सूट वहाँ पे पहन लेती? जिज्जी के थॉट थॉट में तो आई थी ये बात, लेकिन जिज्जी ने कहा, नहीं नहीं अच्छा नहीं लगता। जिज्जी फिर से उसी जीन्स में आ गई। फिर आंचल ने वीडियो कॉल में पसंद कर दिए थे, वहीं से टेलर ने स्टिच करके हमें दिए हैं। और एक आंचो वाला भी सूट है जो जिज्जी यहाँ से लेके गई थी बैग में। जिज्जी, वो आंचो वाला सूट ही आप आंचल को जब गई थी कि करवा चौथ देने तब पहन लेती, हैं, वो आंचो वाला सूट, वो तक नहीं पहना तुमने। करवा चौथ, जिज्जी ने बोला, भाई करवा चौथ मुझे इनके साथ ही करनी थी, इसलिए मैं आ गई। और ये तो बोल रहे थे कि तू वहाँ पे रुक जा, है ना, और वीडियो कॉल में देख लियो करवा चौथ पे, वीडियो कॉल से करवा चौथ मना लेंगे। बट मेरी मम्मी भी बोल रही थी, इमोशनल हो गई थी, और ये घर बड़ा है, यहाँ पे आईआईटी कानपुर जैसा नहीं है कि हर चीज़ ईजिली अवेलेबल होगी, और घर का खाना, इनको बीमारियाँ भी लगी हुई हैं, तो इसलिए फिर मैं यहाँ पे आ गई। इनकी तबीयत कहीं ख़राब ना हो जाए, तो जिज्जा जी की तबीयत ख़राब ना होने के डर से जिज्जी आ गई, जिज्जी घर पे ना रुकी। ये नहीं बोलेंगे जिज्जी के घर पे सौ काम होते हैं, वहाँ पे इधर उधर डस्ट हो रही है, जब पूरा अच्छे से बन बन जाएगा तब जिज्जी फटाफट पहुँच जाएंगी, जब तो ये डस्ट वस्ट का काम हो जाएगा। चाय वगैरह सब छुटकन्नी जिज्जी मैनेज कर रही हैं, तो जिज्जी इसलिए आ गई हैं। जिज्जी को काम नहीं करना, और जिज्जी को सुपर सुपर डुपर एलर्जी भी होती है भैया गंदगी से। खैर, और शादी से पहले जिज्जी कह रही हैं कि मैं चली जाऊंगी, है ना, हो सकता है दिवाली में इधर मनाऊँ, हो सकता है दिवाली में हिमाचल में मनाऊँ, दिवाली पता नहीं कहाँ करूँगी। और फिर जिज्जी ने अपना बैग खोल लिया है, जो कि बैग भी लेकर आई हैं छुटकन्नी का। हाँ, कभी मम्मी का लाती हैं, कभी छुटकन्नी का लाती हैं। छुटकन्नी का खुद का सामान तो बैग में पड़ा रहता है, मुझे लगता है वो बैग भी छुटकन्नी ने तुम्हें दे दिया। ये सब सामान रखने के लिए भैया शॉल, सूट, दुपट्टे सब लाई हैं। तो जिज्जी ने जब अपना बैग खोल लिया है तो फिर सामान दिखाना शुरू किया है। शिमला से काफ़ी चीज़ें ली थी हमने, वो आपको छुटकन्नी जिज्जी, छुटकन्नी ने शूट किया है भैया, देर सवेर आएगा ज़रूर, तो वो चीज़ें वो दिखाएगी, पैसा उसने लगाया होगा तो वही दिखाएगी। और अपनी वीडियो में और स्टिच करने के लिए फिर हमने वहीं पे दे दिए हैं, वो छुटकन्नी के वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। फिर इन्होंने स्टार्टिंग करी है एक अपनी मम्मी की शॉल से, तो मम्मी को जब पता चलेगा तो मम्मी बहुत ही डांटेंगे। उसके बाद एक दूसरी शॉल दिखाई है जो जिज्जी ने फर्स्ट टाइम शिमला से खरीदी थी, तो कलेक्शन जिज्जी ने दो शॉलों का रख लिया है। ये मम्मी का दुपट्टा जिज्जी एक दुपट्टा ले आई है, पिंक कलर का था, ये थोड़ा सा फटा हुआ है, लेकिन मम्मी के शादी के टाइम का दुपट्टा है और मुझको अपने पास रखना है। भाई शुरू से कभी दादी की चीज़ें, दादी की कढ़ाई, दादी के कपड़े, दादी का शॉल भी एक इन्होंने अपने पास रखा हुआ है, तो जिज्जी अपनी मम्मी का भी एक दुपट्टा अपने पास ले आई। और परांदा वगैरह जिज्जी को मेमोरीज रखना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और धो के मैं रखूँगी मम्मी का दुपट्टा। और इस शॉप का नाम जहाँ से जिज्जी लेकर आई हैं, ये जो एक जिज्जी ने जो शॉल दिखाया था, एक मेहरून रंग का भी जिज्जी ने हिमाचली शॉल दिखाया है, वो वाला शॉल जैसा वहाँ पे आ, आ, उसको दिया था आंचल को। तो शॉल <laughs> दुकान का नाम ये जिज्जी को याद नहीं आ रहा था, लेकिन एडिटिंग के टाइम पे लिख दिया है, धवन चंद आत्माराम करके शॉप का नाम है। और ये स्टोल है गरम वाला, हल्की सी कढ़ाई हो रखी है, और हम तीनों ने लिया है। एक लिया है मस्टर्ड कलर का छुटकन्नी ने, एक आंचल को जो हमने दे ही दिया है, और एक ये मेरा है। मैंने ये स्टोल गोल्डन <coughs> कलर का, एक गोल्डन कलर का स्टोल भी लिया है जिसमें हल्की सी कढ़ाई हो रखी है। और ऐसा ही मैंने सेम मतलब जैसा उस, हम तीनों ने मतलब लिया, आंचल ने भी, छुटकन्नी ने मस्टर्ड कलर का और जिज्जी ने, और एक गोल्डन कलर का स्टोल लिया है, जो कलर जिज्जी को इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि इनकी नानी जी के पास भी इस तरह की जो शॉल होता था। बाकी मुझे फिक्स शॉप फिक्स जो प्राइस होता है वो शॉप्स बहुत पसंद है, वहाँ बार्गेनिंग नहीं करानी पड़ती। तो ये जो शॉप है जिज्जी को नाम एंड तक याद नहीं आया, इन्होंने सिर्फ़ नीचे मेंशन कर दिया था, धवन चंद करके है, जो शिमला में फिक्स प्राइस शॉप है। तो <clears throat> आंचल की मम्मी की फिर तारीफ़ें हुई हैं भाई, खूब आंचल की मम्मी की चॉइस जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। और तो और आंचल ने भैया जिज्जी को बिंदिया तक दे दी। भाई इतनी बिंदिया सूट की बात करती है, लेकिन जब इनको कहीं जाना होता है तो वही ये फटी जीन्स या वो सब पहन के जाती है। ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में लोग कह रहे हैं। ये बिंदिया भी आंचल ने दी है, घर पे हौच पौच हो रखी थी, ये सूट बहुत अच्छा स्टिच कराया है, यहाँ का फ़ेमस टेलर है पिंक कलर का। स्टार्टिंग हुई है, एक पिंक कलर का सूट दिखाया जिज्जी ने, जो कि वहाँ से आंचल की आ, मम्मी ने स्टिच करा दिया था। और ये देखिए कितना प्यारा सूट है। और बाकी सूट स्टिचिंग के लिए हमने हिमाचल में दे दिए हैं। और ये सूट जो जिज्जी ने दिखाया पिंक वाला, ये करवा चौथ पे पहनेंगी। और ये वाला मैंने वीडियो कॉल पे पसंद किया था, जब वहीं से वही आंचल ने फिर स्टिच करा दिया। और मैंने पहन के भी देखा था वहाँ पे। और इसका दुपट्टा देखिए कितनी अच्छी कढ़ाई है, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। अब जिज्जी कह रही हैं कि मेरे पास कुल मिला के इतने सारे सूट्स हो गए हैं और शादी में क्या पहनूँगी वो वो अलग बात है। शादी में जो पहनना है वो अभी तक फुल एंड फाइनल नहीं हुआ है, हैं? थोड़ा सरप्राइज़ भी देंगे आपको, सारे सूट थोड़ी दिखाएँगे, दो ही सूट दिखाए हैं जिज्जी ने आज। और बिंदी लगा के दिखा रही थी कि कैसी लग रही हूँ, हाउस हेल्प से बार बार पूछ रही थी कैसी लग रही हूँ, हाउस हेल्प से कलर पूछ रही थी कौन सा कलर है, आ, मतलब कैमरे पे अलग शो हो रहा है। तो वहाँ पे हाउस हेल्प भी कह रही थी बिंदी ऐसे लगाओ, बिंदी लगवाई, फिर ये कलर तो रानी कलर है, तो कह रही रानी ही तो हूँ मैं। तो जिज्जी ने भैया एक बार बोला था कि अक्टूबर में शहजादियाँ पैदा होती हैं, अब आज जिज्जी खुद को रानी बता रही हैं। और ये ऑरेंज सूट है, फिर एक दूसरा ऑरेंज सूट दिखाया गया है। आ, <clears throat> पहले जिज्जी ने वहाँ पे ये ट्राई किया सूट, तो she was thinking कि यही सूट पहन लें, क्योंकि जल्दबाजी में हड़ हौच पौच में इस जीन्स में चली गई थी। तो जिज्जी कह रही ऐसे अच्छा नहीं लगता, मैंने वहाँ पे ट्राई किया था ये सूट और ये भी बहुत अच्छा है। और वहाँ के फेमस टेलर से उन लोगों ने स्टिच कराया, वो बार बार ये बात बोल रही थी कि भैया सबसे बढ़िया टेलर से हमने तुम लोगों के लिए, दोनों बहनों के लिए, सोचिए बहनों के लिए, मतलब इसका भी स्टिच कराया होगा, वहाँ छुटकन्नी का भी स्टिच कराया होगा। ये सूट बहुत हल्की कढ़ाई, मुझे ऐसे ही अच्छा लगता है। इन्होंने फिर ऑरेंज कलर में जो कढ़ाइयाँ थी, कुल मिला के दो सूट दिखाए हैं, ठीक है। एक सूट इनका आंचों का था, बाकी इन्होंने एक जो वहाँ से गोल्डन शॉल लिया है और एक स्टोल लिया है, वो दिखाया है। बाकी दो, एक मम्मी का दुपट्टा और एक मम्मी की शॉल मार के लाई है। अरे भैया हिमाचल से। ये वाले जो सूट्स हैं आने वाले टाइम पे करवा चौथ या दिवाली पे मैं पहनूंगी, ऑरेंज वाला और पिंक वाला। बाकी स्टिचिंग के लिए मैं हिमाचल में देकर आई हूँ, छुटकन्नी जिज्जी का बैग लेकर आई हूँ। सारे गंदे कपड़े मैं इसी में ले आई थी क्योंकि हमें टाइम ही नहीं था, इतनी जल्दबाजी, इतनी सारी चीज़ें थी, है ना, कट टू कट टाइम था, व्लॉग बनाने तक का मेरे पास टाइम नहीं था। और सूट की खासियत बताते हुए बता रही थी कि मुझे ऐसे पसंद है। इन्होंने देखो नीचे तक लाइनिंग लगाई है, कुछ टेलर से नीचे तक लाइनिंग नहीं लगाते हैं। ऑरेंज वाले सूट की बात कर रही थी। और फिर इन्होंने बोला कि आज मुझे मटर पनीर बनाना है, ज्वार की रोटी बनानी है और चिल्ला बनाना है। बाकी शादी के लिए आ, <clears throat> क्या पहनना है एक्चुअली में मेरा छुटकन्नी का अभी तक डिसाइड नहीं हुआ है, लेकिन हाँ मम्मी के लिए हम लोगों ने सोचा है कि साड़ी पहनेंगी, वो भी पिस्ता कलर। बग्गा मामा बता रहा था, भैया बग्गा को इतनी कलर्स की नॉलेज कैसे हो गई? तो कहीं ना कहीं बग्गा को भी वहाँ आंचल ने ही आइडिया दिया होगा है। तो पिस्ता कलर की साड़ी है और वो अगर मैं मार्केट गई तो जिज्जी को कोई मनीष साड़ी एम्पोरियम किसी ने बताया कि यहाँ पटना में है, तो जिज्जी कह रही मैं एक दो साड़ी यहाँ से खरीद के जाऊँगी, मम्मी की उस मैचिंग का पेटीकोट वगैरह सब लूँगी और जो ब्लाउज़ है वो वहाँ जाके बनवा लेंगे। बाकी जिज्जी कह रही थी मुझे अभी बहुत शॉपिंग करनी है, यहाँ से ड्रेसेस लेनी है और इयररिंग्स लेनी है, वेजेस वगैरह लेनी है, थोड़ी हील लेनी है। भैया जिज्जी की हाइट फाइव टू है, हाँ जिज्जी खुद कभी तीन फुट कभी चार फुट बोलती रहती है, वो बात और है। जिज्जी फाइव टू है तो जिज्जी को हाइट थोड़ी बड़ी करने के लिए वेजेस भी लेने हैं। लहंगा पहनूं, मलमल का रेड कलर का सूट भी जिज्जी ने एक सेलेक्ट किया हुआ है, मतलब देख रखा है कि एक रेड कलर का शादी के टाइम पे कहीं जिज्जी रेड कलर के सूट में ही ना दिखे। अभी जिज्जी डिसाइड नहीं कर पा रही कि मैं क्या ही पहनूँ, वो पहनूँ अभी मेरे को डिसाइड नहीं हो पा रहा है। फाइनल अभी शादी का जो आउटफिट है वो डिसाइड नहीं हुआ है किसी का भी। कुछ सूट्स मैंने पटियाला से मंगाए हैं, कुछ सूट्स मेरी एक फ्रेंड है उसकी सिस्टर की शॉप है, और कुछ मैंने ऑनलाइन मंगाए हैं। तो ऑनलाइन में भी बस कपड़े की आपको you know material की परख होनी चाहिए, बाकी ऑनलाइन भी बहुत अच्छी शॉपिंग हो जाती है। अच्छा, इसके बाद एक एच एन एम की जीन्स जो जिज्जी मैचिंग करा करा के जिज्जा जी के साथ लेकर आई थी, वो जीन्स लंबी पड़ गई, अब जिज्जी की हाइट छोटी है, जिज्जी खुद ही मान चुकी है, हम नहीं बोल रहे हैं, खुद ही मान चुकी है। तो नीचे से हाउस हेल्प से कटवाई गई है जीन्स, और कह रही थी कि मैं वहाँ पे पहन रही थी, मुझे बड़ा गुस्सा आ रहा था क्योंकि ये बहुत लंबी लंबी इतनी अच्छी जीन्स है और ये मेरी इतनी लंबी आ रही थी। और फिर जिज्जी ने बोला कि अब इन सूट्स को मैं प्रेस करूँगी, और मनीष साड़ी एम्पोरियम का नाम लिया गया है जहाँ पे रीज़नेबल प्राइस में साड़ी मिल जाती हैं, और मुझे fix shops fix price shops ही अच्छी लगती हैं। मुझे एक या दो साड़ी लेनी है, एक मम्मी के लिए लाएंगी और एक एक्स्ट्रा साड़ी लाएंगी। बाकी शादी पे हम तीनों मैचिंग मैचिंग इस बार नहीं करेंगे। जब जिज्जी बता रही थी कि मैंने सोचा था जीन्स इनके साथ मैं मैच करूँगी, लेकिन यस शादी पे हम लोग मैच नहीं करेंगे तीनों, मतलब मैं, मम्मी और छुटकन्नी प्रीतो, और हस्बैंड वाइफ का तो मैचिंग अच्छा भी लगता है। बाकी जिज्जी ये भी सोच रही हैं कि क्या मैं साड़ी पहनूं, मेरे पे अच्छी लगेगी साड़ी, आप लोग बताइए। बाकी सारे सूट्स की तय लगा के रख रही थी और फिर कह रही थी इनको धूप में लगा के एक बैग में डाल के, प्लास्टिक के बैग में मैं इस तरह से रख दूंगी और चार पांच बार पहन के तभी मैं अच्छे से इनको वॉश करूँगी। और फिर इन्होंने अपनी भाभियों के नाम लिए हैं, सुनीता भाभी, नेहा भाभी, हम लोग उनके कपड़े पहन के बड़े हुए हैं। जब वो लोग, हम लोग उनके दुपट्टे हम लोग जब वो पहनते थे ना, तो हम उनके दुपट्टों को साड़ी की तरह ऐसे लगाते थे, तो हमें वही सब चीज़ें मुझे याद आ रही है। और आप लोग कैसे तय लगाते हो, कैसे रखते हो सूट्स को, प्लीज़ मुझे ज़रूर बताना। बाकी तीनों सूट्स को आ, आ, <clears throat> एक आंचों का सूट हो गया, दो ये सूट हो गए, टोटल मेरे पास तीन सूट हो गए। अभी फेस्टिवल सीज़न पे करवा चौथ भी आ गया, बाकी जीजी वहाँ से शॉल और वो जो हिमाचली स्टोल वगैरह सब लेकर आई हैं, तो कुल मिला के तीन सूट हो गए हैं। बाकी बाहर आके अपने प्लांट्स को देख रही थी एंड में और यही कह रही थी कि देखो इसके पत्ते पीले पीले हो गए, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। कुछ पत्ते पीले पीले हो गए थे क्योंकि उसमें थोड़ी धूप वगैरह लगी होगी और जिज्जी इसी वजह से थोड़ी परेशान हो रही थी। कुल मिला के ये है, आज पूरे वीडियो में सिर्फ पिंक वाला सूट और ऑरेंज वाला सूट दिखाया गया है। बाकी इन लोगों ने जो सूट्स खरीदे हैं, ठीक है, वो सारे स्टिचिंग के लिए हिमाचल में दे आई हैं। बाकी आंटी की तारीफ़ कर रही थी, आंचल को थैंक यू बोला गया है, अपना गिफ्ट दिखाया गया, बर्थडे गिफ्ट। अरे भाई जो आंचल ने दिया था, जो कुर्ती दी गई थी। बाकी इन लोग वहाँ से और क्या क्या शगुन की चीज़ें आई ना, उसने बग्गा मामा ने भी नहीं दिखाया है। और जिज्जी गिफ्ट, बड़े वाले गिफ्ट वो दिखाओ, सूट्स मत दिखाओ। और बाकी सूट्स लोग फिर से यही लिख रहे हैं, उनके घर पे भी जाके तुम लोग जीन्स ही पहन के गए, बिंदिया तक बताओ आंचल ने इनको दी है, हाय रे दैया, मतलब क्या ही बोले हैं। तो चलो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।